ओके, इस क्लास में हम नवंबर 2023 के Current Affairs को हम इसमें कवर करेंगे और नवंबर 2023 के लगभग 15 क्वेश्चन यहाँ पे जो टॉप के 15 क्वेश्चन है उसको हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। <clears throat> गुड इवनिंग। ओके, स्टार्ट करते हैं। देखो आ, कुछ लोग यहाँ पे जो हैं OSSC से जो है अगर कनेक्ट हुए होंगे तो मैं उनको बता दूं कि आप लोग का जो भी सिलेबस है, आपके सिलेबस, आपके कोर्स में जो भी सिलेबस है, आ, कल तक जो है वो सारे जो ऑलरेडी जो क्लासेस हो चुके हैं उसको मैं अपलोड कर दूंगा और कल मैं एक क्लास लेके आप लोग को पूरा ब्रीफिंग क्लास में समझा दूंगा कि क्या क्या पोर्शन आप लोग को पढ़ना है, कहाँ कहाँ से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, वो सारी चीजें जो है मैं आप लोग को गाइड कर दूंगा। बेसिकली जो है आप लोग के क्लास में जो डीआई वाला सेक्शन है, डेटा वाला जो जितने भी ग्राफ चार्ट, इससे बेस्ड जो भी क्वेश्चन बनेंगे उसको मैं आप लोग को कवर कराने वाला हूँ लाइव क्लासेस में। देन उसके बाद में Current Affairs, तो Current Affairs के इसके पहले जितने भी क्लासेस हुए हैं वो भी मैं आप लोग को बता दूंगा कि वो कहाँ से आप लोग को देखना है। अगर कुछ चीज नहीं समझ में आता है तो उसको हम फिर से जो है क्लास कर सकते हैं, जो भी टॉपिक रहेगा वो, ठीक है। तो फिलहाल तो आज के जो क्लास है इसमें हम नवंबर के जो भी Current Affairs है उसको हम देखने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। ओके, पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, military exercise Vajra Prahar is organised between India and which country. सैन्य एक्सरसाइज है वज्र प्रहार, ये भारत और किस देश के बीच में आयोजित किया जाता है? तो इसमें जो है ऑप्शन है हमारे पास फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए और जापान। तो भारत के साथ में कौन कौन सा पिछले महीने का, तो पिछले महीने का जो है यार देखो अक्टूबर के दो जो है Current Affairs के क्लासेस हुए हैं, फिफ्टीन फिफ्टीन डेज के जो है जितने भी क्वेश्चन कवर कर सकते थे वो ऑलरेडी जो है हुआ है, तो वो मैं आप लोग को अपडेट अपलोड कर दूंगा, वो जो वीडियो है और उसके जो पीडीएफ है उसको, तो आप डायरेक्टली पीडीएफ से भी देख सकते हो, अगर समझ नहीं आए तो वीडियो को आप रेफरेंस ले सकते हो। तो मैं दोनों चीजें जो है यहाँ पे अपलोड कर दूंगा आप लोग के कंटेंट वाले सेक्शन में। तो आज भर नहीं कल तक जो है सारे आप लोग के जो भी कंटेंट है वो सारा जो है उसमें अपलोडेड हो जाएगा, तो वहां से आप लोग देख सकते हो। और मैं बता भी दूंगा आप लोग को ब्रीफिंग क्लास में कि क्या क्या चीजें हैं, कितना कितना पोर्शन आपको कहाँ कहाँ से देखना है वो चीज। और कोई टॉपिक अगर आपको समझ नहीं आएगा तो वो टॉपिक हम लाइव क्लास फिर से उसको कर सकते हैं, कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलो, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है यूएसए, ऑप्शन जो है सी इसमें अवेलेबल है, तो ऑप्शन सी इसका जो करेक्ट आंसर है यूएसए।
ठीक, तो ये जो वज्र प्रहार नाम का जो एक्सरसाइज, मिलिट्री एक्सरसाइज, ये 2010 से स्टार्ट हुआ है भारत और यूएसए के बीच में, और 2010 से स्टार्ट हुआ है। तो कई बार पूछ देता है ये कौन से एडिशन है, तो आपको याद रखना है ये फोर्टीन्थ नंबर का एडिशन है, चौदहवां जो है संस्करण है, जो कि अभी जो है रिसेंटली मेघालय में जो है इसको आयोजित किया गया। किसके किसके बीच में? भारत और यूएसए के बीच में। तो ये भारतीय सेना और अमेरिकी सेना, इन दोनों के बीच में जो विशेष बल होता है, स्पेशल जो फोर्सेस होते हैं, उनके बीच में जो है एक एक्सरसाइज है। तो इसका फर्स्ट एडिशन जो है 2010 में हुआ था, जो कि भारत में ही आयोजित हुआ था, और जो चौदहवां एडिशन है, फोर्टीन्थ एडिशन है, वो भी भारत में आयोजित हुआ मेघालय में, ये 2023 की बात है। ठीक है, आगे हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the first Indian to win the international Emmy award? International Emmy award जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो ऑप्शन है यहाँ पे अरमान मलिक, आर माधवन, विक्की कौशल और वीरदास। देखो जो नाम जो है थोड़ा सा हिंदी में ठीक लगे वो मैं हिंदी में ऑप्शंस अवेलेबल है यहाँ पे, जो चीजें इंग्लिश में है वो इंग्लिश में अवेलेबल है, बाकी क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों में है। तो देखो यहाँ पर जो है एमी अवार्ड जो होता है वो जनरली जो है एक्टिंग से रिलेटेड होता है, खास करके छोटे पर्दे वाले या कुछ अलग-अलग जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनमें जो भी प्रोग्राम्स वगैरह आते हैं उस कैटेगरी में जो है ये अवार्ड दिया जाता है, इंटरनेशनल एमी अवार्ड बोला जाता है इसको। तो यहाँ पर जो चौथा ऑप्शन है वीरदास, तो वीरदास को जो है एमी अवार्ड मिला है इस बार। उनका जो वीरदास लैंडिंग करके उनका एक प्रोग्राम है, कॉमेडी कैटेगरी में उनको जो है ये इंटरनेशनल अवार्ड दिया गया है। तो ये पहले इंडियन बन चुके हैं जिनको एमी अवार्ड से नवाजा गया है। ठीक है, एक होता है ग्रैमी अवार्ड जो म्यूजिक के क्षेत्र में दिया जाता है, ये है एमी अवार्ड जो बेसिकली इंटरटेनमेंट के कैटेगरी में, जिसमें कॉमेडी में, सीरियस एक्टिंग में अलग-अलग जो कैटेगरी बना रहता है उसमें से एक कैटेगरी होता है कॉमेडी कैटेगरी, उसमें मिला है वीरदास को। ठीक है, कॉमेडी में कॉमेडी कैटेगरी है और इस इनका जो शो का नाम है वो है वीरदास लैंडिंग, इस प्रोग्राम के लिए, जो कि बेसिकली नेटफ्लिक्स में आया था और एक स्टैंड अप कॉमेडी है ये। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, who has been appointed as the new governor of Odisha? Odisha के नए राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है यहाँ पे कलराज मिश्र, आर के सिन्हा, रघुवर दास, अशोक खेमका। अगर जो उड़ीसा के हैं उनको ये चीज पता होना चाहिए।
चलो, किसी ने नाम सुना है किसी का? हम्म, अभिषेक ने आंसर दिया, और कोई? चलो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन सी रघुवर दास। तो रघुवर दास जो है झारखंड के ऑलरेडी जो है वो <clears throat> पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। तो रघुवर दास जो है झारखंड के मुख्यमंत्री रहे। तो कई बार ऐसा पूछ देता है कि जिनको बनाया गया है वो पहले किस पोस्ट पे थे या किस पद पे थे, तो इस चीज को याद रखना है आपको। तो रिसेंटली अभी उड़ीसा के नए राज्यपाल के रूप में जो झारखंड के पूर्व एक्स सीएम थे रघुवर दास, उनको जो है बनाया गया है अभी उड़ीसा के नए राज्यपाल, गवर्नर, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका जो है करेक्ट आंसर है Raghubar Das. Which initiative has been launched by the Punjab government to make the state completely drug free? Punjab सरकार ने राज्य को पूरी तरह से नशा मुक्त बनाने के लिए कौन सी पहल शुरू की? तो ऑप्शन है यहाँ पे आशा इनिशिएटिव, उम्मीद इनिशिएटिव, होप इनिशिएटिव या फिर संकल्प इनिशिएटिव। अब आपको पता ही होगा कि ड्रग के मामले में अगर देखा जाए तो पंजाब में बहुत बड़ा इशू रहा है शुरू से, और स्पेशली जो अमृतसर वाला क्षेत्र है वो जो उड़ता पंजाब है वो भी कहीं ना कहीं इसी को रिलेट करके मूवी बनाई गई थी। तो यहाँ पे एक जो है अलग-अलग तरह के जो है इनिशिएटिव लिया गया है, लेकिन अभी रिसेंटली पंजाब सरकार ने जो अक्टूबर के लास्ट में जो है पंजाब सरकार ने अमृतसर से एक इनिशिएटिव शुरू किया है। तो इसका नाम रखा गया है ऑप्शन सी में है होप इनिशिएटिव, ठीक है। तो ऑप्शन सी होप इनिशिएटिव रखा गया इसका नाम, ठीक है। कहां से शुरू किया गया? अमृतसर से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, what name has been given to India's first regional rapid rail? Bharat की पहली रीजनल रैपिड रेल को क्या नाम दिया गया है? तो ऑप्शन है यहाँ पे Vande Bharat, Bharat Darshan, Namo Bharat, Indian rapid rail. तो देखो यहाँ पे नाम को जो है शुरू में ही क्लियर कर दिया है, रीजनल रैपिड रेल बोल रहा है। तो रीजनल रैपिड रेल जो है अभी रिसेंटली शुरू किया गया अक्टूबर में, और इसमें जो है इसको अलग-अलग कोचेस इसमें बनाए गए हैं, लगभग छह कोचेस इसमें होंगे, जिसमें से एक को जो है फीमेल के लिए जो है रिजर्व रहेगा। तो ये एक तरह का रीजनल एरिया में किसी कम दूरी कम डिस्टेंस के लिए अभी फिलहाल जो है दस ट्रेनें जो है चलाई जा रही है। इसका नाम क्या रखा गया है? तो एक तो वंदे भारत का नाम आप लोगों ने सुना होगा, अभी वंदे भारत रेल जो है बहुत फेमस हुआ है। इसका जो नाम है वो है नमो भारत। तो ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है।
तो यहाँ पे जैसे इंडियन रैपिड रेल दिया है तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना, इसका बेसिकली नाम रीजनल रैपिड रेल है, ना कि इंडियन रैपिड रेल, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। इसका जो एग्जैक्ट नाम रखा गया है वो है नमो भारत, ठीक है, regional rapid rail. Next question है यहाँ पे, Bishan Singh Bedi passed away, he was associated with which sport? Bishan Singh Bedi का निधन हो गया, वह किस खेल से जुड़े हुए थे? ऑप्शन है यहाँ पे हॉकी से जुड़े हुए थे, क्रिकेट से जुड़े हुए थे, फुटबॉल से जुड़े हुए थे या फिर लॉन टेनिस से जुड़े हुए थे। किसी ने सुना है नाम बिशन सिंह बेदी का? अच्छा, बिशन सिंह बेदी के बारे में एक चीज और आपको ध्यान रखना है कि ये जो है भारत के जो क्रिकेट टीम है उसके पहले इंडियन कोच थे ये, first ODI coach, Indian ODI coach, क्योंकि इसके जो भारत में जब कोचिंग जो शुरू हुआ उसमें पेशेवर रूप से जो 1990 वाली जो भारतीय टीम है उसके पहले जो है ये एक इंडियन कोच बने। उसके बाद से तो बहुत सारे कोचेस बने और बीच में जो है ज्यादातर जो है विदेशी कोचों को रखा गया। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि क्रिकेट से ही है, सिंपल सा आंसर है इसका, जो क्रिकेट से जो है उनको एसोसिएट करना है, मतलब कि वो क्रिकेट से जुड़े हुए थे। तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। वो जब इनका डेथ हुआ अभी 77 साल की उम्र में, 77 वर्ष की आयु में जो है इनका देहांत हुआ और ये भारत के लिए लगभग 67 टेस्ट मैच खेला, बॉलर थे, दो सौ सिक्सटी, टू सिक्सटी सिक्स जो है विकेट्स लिए, ठीक है। 77 ईयर के एज में उनका डेथ हुआ, 67 टेस्ट इन्होंने भारत के लिए खेला क्रिकेट में और 266 विकेट्स उन्होंने लिए। भारत के स्पिनर थे, जाने माने स्पिनर माने जाते हैं और वो भारत के पहले ओडीआई कोच भी बनाए गए थे 1990 में, 1990 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, who has been appointed by State Bank of India as its new brand ambassador? अगर जिन लोगों ने क्रिकेट मैच अभी वर्ल्ड कप देखा होगा उनको इनका ना इसका क्वेश्चन का आंसर जरूर पता होगा। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने किसे अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शन है यहाँ पे सचिन तेंदुलकर को, महेंद्र सिंह धोनी को, रोहित शर्मा को या फिर विराट कोहली को। तो अगर आप लोगों ने देखा होगा क्रिकेट वर्ल्ड कप में जितना बाकी क्रिकेटर, इंडियन क्रिकेटर नहीं आ रहे थे, उससे ज्यादा टीवी में तो महेंद्र सिंह धोनी ही आ रहे थे, अलग अलग हेयर स्टाइल में इतने सारे ऐड उन्होंने कर लिया, तो आप लोग को पता ही होगा, है ना। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अभी महेंद्र सिंह धोनी को नया ब्रांड एम्बेसडर जो है उनको नियुक्त किया गया है। तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, who has become the third cricketer in the world to score four centuries in an ODI World Cup? किसी वनडे विश्व कप में चार शतक लगाने वाले दुनिया के तीसरे क्रिकेटर कौन बने हैं? तो ऑप्शन है यहाँ पे David Warner, Rohit Sharma, Quinton de Kock और रचिन रविंद्र। तो इस बार के जो वनडे वर्ल्ड कप हुआ उसमें किस किस किसने जो है चार विश्व कप में चार शतक, चार सेंचुरी लगाने वाले दुनिया के थर्ड क्रिकेटर बन गए हैं। इसके पहले भी एक बार रोहित शर्मा ने यह कारनामा किया है, उन्होंने एक ही वर्ल्ड कप में आई थिंक पांच सेंचुरी लगाया था, और मेरे ख्याल से 2015 में कुमार संगकारा ने ये चीज किया था, तो उन्होंने भी चार सेंचुरीज लगाए थे, ठीक है। तो ये तीसरे क्रिकेटर हैं। चलो कौन है करेक्ट आंसर? इसका आंसर है ऑप्शन सी, क्विंटन डिकॉक, ठीक है, साउथ अफ्रीका के प्लेयर हैं। इसके पहले जो है एक बार कुमार संगकारा ने यह कारनामा किया है, ठीक है, और एक बार रोहित शर्मा ने भी ये चीज कर लिया है। तो इसने 2050 के वर्ल्ड कप में और इन्होंने 2019, 2019 के वर्ल्ड कप में। तो सबसे ज्यादा तो पांच शतक रोहित शर्मा ने लगाया था, इसने चार शतक, और चार शतक जो है क्विंटन डिकॉक ने भी लगाया, साउथ अफ्रीका के प्लेयर हैं। चलो अगला क्वेश्चन है, with whom has the election commission signed an agreement to promote electoral literacy? चुनाव आयोग ने चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ऑप्शन है यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के साथ में समझौता किया, एनसीईआरटी के साथ में समझौता किया, यूपीएससी के साथ में समझौता किया, या फिर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ में, शिक्षा मंत्रालय के साथ में समझौता किया है। देखो इस टाइप के क्वेश्चन आजकल जनरली कई कॉम्पिटिशन एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो इसको याद रखना है। तो कई अलग अलग तरह के इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं चुनावी लिटरेसी को बढ़ाने के लिए, लोगों में जागरूकता लेने के लिए। तो किसके साथ में एमओयू जिसको बोलते हैं समझौता, या एक तरह से बोलना चाहिए एग्रीमेंट, किसके साथ में साइन किया है? तो चुनाव आयोग और किसके बीच में ये समझौता हुआ है। <clears throat> तो ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा सा अंदाजा भी लगाया जा सकता है कि किसके साथ में ये चीज किया गया होगा। ओके, करेक्ट आंसर है इसका option A, sorry option D, ministry of education, जिसको हम शिक्षा मंत्रालय बोलते हैं। ठीक है, तो अभी क्या किया गया है, इसका मेन जो टारगेट है वो है कि जो सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट हैं उनके सिलेबस में एक तरह का इलेक्शन या इलेक्टोरल जो लिटरेसी है और जो उसको सम, उसको शामिल किया गया है उनके सिलेबस में, ताकि उससे जुड़े जानकारी जो है बच्चों को प्रोवाइड किया जा सके, ताकि उनमें एक अवेयरनेस आए जो है इलेक्शंस को लेकर के, चुनाव की क्या महत्व है उस चीज को लेकर के। तो बच्चों को सिखाने के लिए जो है उनके सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक के सिलेबस में जो है इसको शामिल किया गया है। नेक्स्ट है, where was the seventh edition of Ganga Utsav organised? Ganga Utsav के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो ऑप्शन है नई दिल्ली में किया गया पहला ऑप्शन, सेकंड है पटना में किया गया, तीसरा है लखनऊ में किया गया, या फिर कोलकाता में किया गया। कौन सा शहर है जहां पे गंगा उत्सव का सेवेंथ एडिशन जो है अभी सेलिब्रेट किया गया है? <clears throat> तो अभी देखो भारत में जो है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन चल रहा है, जिसके तहत आ, क्या बोलना चाहिए कि गंगा की सफाई का अभियान चल रहा है, तो उसी से रिलेटेड है ये गंगा उत्सव। तो इसका आयोजन किया गया, ऑप्शन ए में अवेलेबल है नई दिल्ली। तो न्यू दिल्ली में जो है गंगा उत्सव का सेवेंथ एडिशन जो है आ, किया गया। इसी के टाइम में जो है अभी नमामि गंगे पत्रिका निकाला गया है। तो ये जो मैगजीन है नमामि गंगे मैगजीन जो है, इसका थर्टी थर्ड नंबर का ये एडिशन है, थर्टी थर्ड एडिशन है नमामि गंगे पत्रिका। तो इसको जो है इसी मौके पर गंगा उत्सव के, क्योंकि ये बहुत पहले से नमामि गंगे जो है पत्रिका जो है निकाला जा रहा है और ये बोलना चाहिए कि मंथली पत्रिका है, तो इसका जो है ये थर्टी थर्ड, थर्टी थर्ड नंबर का जो है एडिशन निकाला गया नमामि गंगे पत्रिका। किस अवसर पर? गंगा उत्सव के जो सातवें संस्करण का जो आयोजन या उस टाइम में जो ऑर्गेनाइज्ड हुआ उस टाइम में नमामि गंगे पत्रिका।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, who has been appointed as the chief information commissioner of India? Bharat के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वाई के सिन्हा को, विक्रम कुमार को, हीरालाल सामरिया को या फिर विनय ओझा को? तो देखो सूचना आयुक्त क्या होता है कि जो हम सूचना का अधिकार कानून का प्रयोग करते हैं तो उसके लिए जो सबसे बड़ा अधिकारी होता है उसको हम जो है सीआईसी कहते हैं। आ, मतलब कि सीआईसी का जो आ, सूचना आयुक्त कमिश्नर कहा जाता है, इसको सीआईसी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो है सबसे बड़ा अधिकारी होता है इंफॉर्मेशन कमीशन का, चुनाव सॉरी सूचना आयोग का, ठीक है। तो इस बार जो है हीरालाल सामरिया ऑप्शन सी में अवेलेबल है, हीरालाल सामरिया, इनको जो है भारत का न्यू सीआईसी घोषित किया गया है, ठीक है। इसके पहले जो है बोलना चाहिए कि आ, आ, ये जो सूचना आयुक्त का जो पोस्ट था उसको राष्ट्रपति जो द्रौपदी मुर्मू है वो जनरली जो है शपथ दिलाती हैं। तो याद रखना है, कई बार पूछ देता है कि बताइए कि सूचना आयुक्त को कौन शपथ दिलाती है, तो जनरली इस तरह के जो जितने भी अपॉइंटमेंट है वो सब राष्ट्रपति के द्वारा किया गया है। तो राष्ट्रपति मतलब द्रौपदी मुर्मू, जो महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है, उनके द्वारा जो है शपथ दिलाई गई और ये तीन अक्टूबर को जो है अभी हुआ। अब इसके पहले जो सीआईसी थे भारत के, जो एक्स बोलना चाहिए कि सीआईसी भारत के, उनका नाम था वाई के सिन्हा, तो इनको रिप्लेस किया है वाई के सिन्हा को। तो एक्स सीआईसी कौन, वाई के सिन्हा, इनको रिप्लेस करके हीरालाल सामरिया भारत के वर्तमान में नए चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, जिनको राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा अभी अपॉइंटमेंट दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, who has become the first cricketer in the world in the world cricket history to be timed out? विश्व क्रिकेट इतिहास में टाइम आउट होने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो यहाँ पर है David Warner, Shakib Al Hasan, Angelo Mathews और बाबर आजम। तो ये अभी जो वर्ल्ड कप हुआ था उसमें ये इंसिडेंट हुआ जब एक क्रिकेटर को टाइम आउट दिया गया। तो ये पहली बार ऐसा हुआ जब कोई क्रिकेटर टाइम आउट हुआ है, ठीक है। तो एक प्रकार का ये आउट माने जाने वाला एक सिस्टम है समझो, जिसमें आईसीसी का कोई नियम है जिसके अंतर्गत अगर आ, कोई विकेट गिरता है और तीन मिनट के अंदर में कोई नया बल्लेबाज नहीं आता है तो वो जो नया बल्लेबाज आने वाला है उसको आउट दे दिया जाता है। तो बेसिकली इसको टाइम आउट कहा जाता है, ठीक है। हालांकि इसमें दो मिनट डिसाइड किया गया था वर्ल्ड कप में, जनरली जो है तीन मिनट के भीतर होता है, लेकिन वर्ल्ड कप में दो मिनट के अंदर में आना रहता है, तो ये चीज नहीं हुआ इसलिए उसको टाइम आउट किया गया। तो ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है, ऑप्शन सी एंजेलो मैथ्यूज, तो ये कहाँ के हैं? श्रीलंका के प्लेयर हैं।
तो ये वर्ल्ड कप के इतिहास में ये पहले ऐसे क्रिकेटर बन गए जिनको दुनिया के बल्कि क्रिकेट के इतिहास में ये पहला ऐसे क्रिकेटर बन गए जिनको टाइम आउट दिया गया है। तो याद रखना है एंजेलो मैथ्यूज श्रीलंकन प्लेयर है। चलो इसी वर्ल्ड कप से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, Who has become the batsman to score the fastest double century in ODI World Cup history? One day विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? विराट कोहली ने कारनामा किया, डेविड वार्नर ने, ऑप्शन सी में अवेलेबल है सूर्य कुमार यादव और ऑप्शन डी है ग्लेन मैक्सवेल। तो किसने जो है फास्टेस्ट जो है डबल सेंचुरी इस बार बनाया है वर्ल्ड कप में? चलो हालांकि हालांकि अगर ओवरऑल देखा जाए तो भारत के जो ईशान किशन है, आई थिंक उन्होंने 126 गेंद में जो है दोहरा शतक या डबल सेंचुरी बनाया था। इसके बाद अभी जो है वर्ल्ड कप में ऐसा करने वाले पहले प्लेयर बन गए ग्लेन मैक्सवेल। तो ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर है। उन्होंने 128 गेंद में जो है 101, 128 बॉल्स में जो है ये डबल सेंचुरी बनाने का रिकॉर्ड बनाया। ठीक है, तो ये साल 2023 में अफगानिस्तान के खिलाफ वर्ल्ड कप में ये कारनामा उन्होंने किया। ठीक है, तो वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल 128 गेंद में। ठीक है, मैं स्पोर्ट्स वाला सेक्शन को एक और बार आप लोग को सिर्फ स्पोर्ट्स के जितने भी अभी इवेंट्स हुए हैं वो सारा चीज मैं आप लोग को बता दूंगा कि वर्ल्ड कप में क्या क्या चीजें हैं जो पूछा जा सकता है और अभी जो एशियन गेम्स हुआ है उसमें क्या क्या चीजें हैं जो आपसे पूछा जा सकता है, तो उनको जो है अपडेट करा दूंगा। इसके पहले क्लासेस हो चुके हैं जिसमें बहुत सारे स्पोर्ट्स के जितने भी इवेंट्स हुए हैं वो सबको मैंने बताया हुआ है Current Affairs वाले सेक्शन में। अवार्ड्स वाले सेक्शन में भी सारा चीज मैंने कवर अप कराया है, लेकिन अभी जो रिसेंटली जो भी चीजें हुई अपडेट हुआ है उसको मैं अलग से अवार्ड्स का सेक्शन और स्पोर्ट्स का सेक्शन अलग से करा के आप लोग को उसको अपडेट करा दूंगा। तो फिलहाल अभी जो है आप ये समझो कि स्पोर्ट्स और अवार्ड्स का एक एक क्लास और होगा या दो क्लासेस, दो दो क्लासेस और होंगी, जिसमें जितने भी नए जो है अवार्ड्स और नए जो है स्पोर्ट्स इवेंट्स है उसको मैं कवर अप कराऊंगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, Which Indian city was recently declared the city of music by UNESCO? UNESCO ने हाल ही में भारत के किस शहर को संगीत का शहर घोषित किया है? पहला है वाराणसी को, दूसरा है जयपुर को, तीसरा है लखनऊ और ऑप्शन डी है ग्वालियर। तो एक चीज तो याद रखना है आपको, ये भी आ, मतलब कि यूनेस्को के द्वारा इसको आ, शुरू किया गया और इसमें जो है अभी रिसेंटली जो है यूनेस्को ने कई अलग अलग देश मतलब दुनिया के अलग अलग सिटीज को जो है उसने क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क के तहत जो है शुरू किया। क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क मतलब UCCN, ठीक है, UNESCO creative सिटीज नेटवर्क। तो यूसीसीएन का मतलब है यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क, जिसमें ऐसे शहरों को शामिल किया गया जो कहीं ना कहीं अलग-अलग तरह के कल्चरल एक्टिविटीज से रिलेटेड हैं या उनको प्रिजर्व करने का काम कर रहा है और कहीं ना कहीं जो है अपने ट्रेडिशन को जो है कंजर्व करने का काम कर रहा है, बढ़ावा देने का काम कर रहा है, उन सिटीज को शामिल किया गया। तो जैसे अभी भारत के दो सिटीज को इसमें शामिल किया गया है, जिसमें से एक है ग्वालियर और दूसरा है कोझिकोड, जो कि केरल का एक शहर है। तो आपको याद रखना है ग्वालियर प्लस कोझिकोड, ऐसे ही लिखते हैं शायद, कोझिकोड देख लेना यार। कोझिकोड मतलब केरला का है और ये एमपी का एक शहर है ग्वालियर। तो अब इसका आंसर आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा। यूनेस्को ने हाल ही में भारत के किस शहर को संगीत शहर का घोषित किया, संगीत शहर घोषित किया है? तो ये इसी इनिशिएटिव के अंतर्गत ये है ग्वालियर को। तो ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर है, मध्य प्रदेश का ग्वालियर यूनेस्को के द्वारा घोषित संगीत शहर या सिटी ऑफ म्यूजिक है। ये किसके अंतर्गत आता है? यूसीसीएन के अंतर्गत, यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क के अंतर्गत। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि भारत में किन दो शहरों को जो है यूसीसीएन में शामिल किया गया, तो याद रखना है एमपी का ग्वालियर और केरला का जो है कोझिकोड, ये दो शहरों को जो है इसमें शामिल किया गया है। अच्छा, एक चीज जो चीज है वो मध्य प्रदेश के बारे में इसमें थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि मैंने एमपी जीके वाले सेक्शन में, मध्य प्रदेश एमपीपीएससी वाले सेक्शन में मैंने बताया भी था इस चीज को कि जो भारत में, सॉरी मध्य प्रदेश में जो मैहर है उसको जो है वहां का city of city of music कहा जाता है। तो वो अलग चीज है जो वहां के जीके में ये चीज आपको समझ में आएगा। मैहर के बारे में मैंने ऑलरेडी आप लोग को बात किया था, वो एमपी जीके का एक पार्ट है, तो आप लोग को पता ही होगा। मैहर के बारे में मैंने सारा चीज उस टाइम में बताया था कि क्यों सिटी ऑफ म्यूजिक कहा जाता है, वो तमाम चीजें। यहाँ आपको बस क्वेश्चन को अलग तरीके से देखना है। यहाँ यूनेस्को की बात हो रही है, यूनेस्को ने सेलेक्ट किया है इसको, ना कि हम जो एमपी जीके में मैहर को देखते हैं वो नहीं। तो ग्वालियर में बेसिकली जो अकबर के नौ रत्न थे तानसेन, उनकी जन्म स्थली माना जाता है, इसलिए इसको यूनेस्को ने इसको सिटी ऑफ म्यूजिक कहा है। तानसेन का जो है ये बर्थ प्लेस है या जन्म स्थान है, ठीक है, इसीलिए जो है इसको यूनेस्को ने शामिल किया है UNESCO creative cities of network का सिटी ऑफ म्यूजिक, ठीक है। आई होप समझ में आ गया होगा बात। नेक्स्ट है यहाँ पे who has become the first woman to sky dive from 21,500 feet near Mount Everest. तो माउंट एवरेस्ट के पास से 21,500 फीट से स्काई डाइव करने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो इसमें ऑप्शन है आपके पास अरुणिमा सिन्हा, शीतल महाजन, कृष्णा कृष्णापुरी और अदिति अशोक। तो देखो जो आ, स्काई डाइवर्स होते हैं वो जैसे कि जनरली जो है हेलीकॉप्टर वगैरह से छलांग लगाते हैं, स्काई डाइव करते हैं, तो ये पहली महिला ऐसी हैं जो कि माउंट एवरेस्ट के पास से लगभग 21,500 फीट के ऊंचाई में हेलीकॉप्टर से छलांग लगाई है, स्काई डाइव करी है, ठीक है। और यहाँ पर मतलब कि ये जो माउंट एवरेस्ट है वहां पे काला पत्थर माउंटेन है, उस पे उन्होंने लैंड किया था, ठीक है। तो ये ऐसा रिकॉर्ड बनाने वाली ये पहली जो है महिला बनी है। तो ऑप्शंस में यहाँ जो ऑप्शन बी दिख रहा है आपको, शीतल महाजन, इनका नाम याद रखना है। कुछ यूनिक चीजें हैं जो Current Affairs में जनरली पूछता है, तो ये थोड़ा सा यूनिक चीज है। ये पहली महिला बनी है भारत की, तो इसलिए जो है याद रखना है शीतल महाजन। इन्होंने जो है स्काई डाइव किया माउंट एवरेस्ट के पास से 21,500 फीट की हाइट से, और वहां से वो काला पत्थर चोटी में जो है इन्होंने लैंड किया था। काला पत्थर माउंटेन पिक इसी के पास में है, माउंट एवरेस्ट के पास में। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए, who has become the first Indian women cricketer to be inducted into ICC hall of fame. तो हॉल ऑफ फेम जो है जनरली जो आईसीसी का एक ऐसा फेम होता है जिसमें अलग-अलग तरह के क्रिकेटर्स को उसमें शामिल किया जाता है, और स्पेशली जिन्होंने कुछ ऐसे कारनामा किया है जिससे पहले उनको एक तरह का रिकॉग्नाइज करने के लिए उनके टैलेंट को, तो ये काम जो है आईसीसी के द्वारा किया जाता है हॉल ऑफ फेम उनको शामिल करके, ठीक है। तो यहाँ पर आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो देखो महिला क्रिकेटरों के नाम से ज्यादा लोग जानते नहीं है, लेकिन फिर भी जैसे अंजुम चोपड़ा का नाम फेमस है, मिताली राज का फेमस है, अभी की डेट में पूनम यादव हैं, है ना, तो इनका नाम जो है हो सकता है आपको कंफ्यूज करे, लेकिन याद रखना यहाँ पर जो ऑप्शन डायना एडुलजी, ये जो है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो ये पहली ऐसी इंडियन फीमेल क्रिकेटर या वुमेन क्रिकेटर बन गई जिनको जो है आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में जो है शामिल किया गया है, ठीक है। इसी इसी दौरान जो है अभी वीरेंद्र सहवाग को भी इसमें शामिल किया गया है, और मेरे ख्याल से श्रीलंका के भी कोई अरविंद डिसल्वा है, नाम सुना होगा आप लोगों ने क्रिकेट देखते हुए, तो उनको भी जो है शामिल किया गया है। तो ये जो डायना एडुलजी है उन्होंने भारत के लिए 1976 के टाइम में जो है इन्होंने बहुत सारे जो है मैचेस खेले थे वुमेन क्रिकेट में 1993 तक, तो उनको जो है पहली ऐसी भारतीय महिला होने का गौरव मिला जिनको हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है, डायना एडुलजी। तो कंफ्यूज नहीं होना है, जो फेमस नाम है अंजुम चोपड़ा, मिताली राज, वो सब नहीं है, यहाँ पे डायना एडुलजी जो है भारत के पहली महिला क्रिकेटर बन गई, ठीक है।
ओके, तो आज के लिए इतना ही। मैं कल आप लोग का जो एसएससी है OSSC है उसके लिए अलग से मैं एक लोग एक आप लोग के लिए क्लास करूंगा, जिसमें मैं आप लोग को बता दूंगा सारी चीजें जो गाइड है वो कर दूंगा मैं आप लोग का ब्रीफिंग में। और कल जो है इसको हम कंटिन्यू करेंगे, जो नवंबर का एक और जो है क्लास होगा Current Affairs का। तो अभी जो है मंथली इस टाइप से चलेगा, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जैसे स्पोर्ट्स वगैरह और अवार्ड्स वगैरह, उसको हम अलग से करने वाले हैं, ठीक है। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, और मैं इसको जो है आप लोग के अलग अलग कोर्सेज के सेक्शन में इसके पीडीएफ को अपलोड कर दूंगा, तो वहां से आप लोग देख सकते हैं इसको।